हेलो स्टूडेंट्स, पुनः आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Math Magic में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग samikaran hal karna बहुत ही आसान तरीके से सीखने वाले हैं। पिछली वीडियो में स्टूडेंट्स samikaran hal karne से रिलेटेड हमने वीडियो बनाया हुआ था, जिसमें कुछ अलग प्रकार के प्रश्नों को हमने हल करना सिखाया हुआ था। स्टूडेंट्स, अगर पीछे की वह वीडियो आप नहीं देखे हुए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से पीछे की वीडियो देख सकते हैं। और स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पे नए हैं और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इस वीडियो में कुछ अलग प्रकार के प्रश्नों को हम लोग हल करने वाले हैं स्टूडेंट्स। वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। आज का पहला प्रश्न है x by three plus two x equal to fourteen. तो देखिए इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे। इस टाइप का प्रश्न हमने पिछली वीडियो में हल करना सिखाया हुआ था, यहाँ पे कुछ अलग प्रकार से आपको हल करना सिखाते हैं स्टूडेंट्स। देखिए, जब भी हर में कोई संख्या दी हुई है, चाहे एक जगह हो चाहे सभी जगह हो, तो हम क्या करते हैं स्टूडेंट्स, अब देखिए यहाँ पे हर में कुछ नहीं है तो वन हम मान लेंगे, यहाँ भी हर पे हर में कुछ नहीं है तो वन मान लेंगे, सबका एलसीएम ले लेंगे। यहाँ पे थ्री, यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन, यहाँ पे भी वन, सबका एलसीएम क्या हो जाएगा थ्री, और प्रत्येक पद में थ्री का गुणा कर देंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, x अपान थ्री, एलसीएम सबका थ्री हो जाएगा तो मल्टीप्लाई थ्री प्लस सभी पद में गुणा करना है आपको, two x multiply three equal to fourteen multiply three. ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए यहां पे थ्री से थ्री क्या हो गया, कट गया। अब यह बचा क्या, x प्लस दो तिहाई छह एक्स बराबर चौदह का तीन में गुणा होगा तो क्या हो जाएगा, चौदह तिहाई बयालीस, फोर्टी टू हो गया। अब यहाँ पे देखिए कुछ नहीं है मतलब वन है, तो वन यक्स और सिक्स यक्स तो क्या हो जाएगा सेवन यक्स, सेवन यक्स बराबर फोर्टी टू। यहां से यक्स का मान निकालना है तो x बराबर क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे देखिए बीच में कोई चिन्ह नहीं है मतलब मल्टीप्लाई में, दूसरे साइड जब यह जाएगा तो डिवाइड में चला जाएगा यानी बटे में चला जाएगा, यानी बयालीस बटे में सात, कट कर देंगे तो देखिए सात से कट करेंगे तो सात सात क्या हो जाएगा बयालीस हो जाएगा, छह आ जाएगा। ठीक है, यानी यक्स का जो मान आएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे यक्स का जो मान आया वह क्या आ जाएगा, छह आ जाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि इतनी बात आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। देखिए इसी प्रश्न को आप एक तरह से ऐसे भी कर सकते हैं कि यहाँ पे बटे में वन लिखकर इन दोनों का एलसीएम लेकर और उसके बाद लास्ट में आप तिरछा गुणा कर सकते हैं, तब भी आंसर सेम ही आएगा। ठीक है, पिछली वीडियो में हमने उस तरह बताया हुआ था, इसमें कुछ अलग तरीके से बता दिया, दोनों मेथड आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स। अगले प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न नंबर दो है Three x by four plus x by six equal to twenty two. तो देखिए इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे। यहाँ पे भी सेम वही प्रोसीजर करेंगे। यहाँ पे देखिए फोर बटे में फोर है, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे बटे में कुछ नहीं है, मतलब वन है। तो फोर सिक्स और वन का जब एलसीएम लेंगे स्टूडेंट्स तो वह क्या हो जाएगा, ट्वेल्व होगा। तो अब ट्वेल्व का प्रत्येक पद में गुणा करेंगे, इसमें, इसमें और इसमें प्रत्येक पद में गुणा करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, यह, यह क्या हो जाएगा, थ्री यक्स बटे में फोर मल्टीप्लाई ट्वेल्व, फिर प्लस है तो प्लस, फिर एक्स बटे में six multiply twelve equal to twenty two multiply twelve. ठीक है, अब देखिए फोर से इसको कट कर देंगे तो फोर एक कम फोर और फोर थ्री जा ट्वेल्व, चार एक कम चार, चार तीन बारह, छह एक कम छह, छह दूनी बारह। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए यहाँ पे थ्री आ गया, अब इन दोनों का गुणा एक साथ कर लेंगे तो तीन तिरी के नौ यक्स प्लस यहाँ पे देखिए टू का यक्स में मल्टीप्लाई होगा तो टू यक्स बराबर, अब बाईस में बारह का होगा तो क्या हो जाएगा, बारह दूनी चौबीस, चार हो जाएगा दो हासिल, बारह दूनी चौबीस और दो छब्बीस, दो सौ चौसठ। अब देखिए नौ यक्स और दो यक्स ऐड होगा स्टूडेंट्स तो क्या हो जाएगा, ग्यारह यक्स बराबर दो सौ चौसठ। हमें यक्स का मान चाहिए। अब देखिए यक्स जो है इलेवन के साथ यहाँ पे बीच में कोई चिन्ह नहीं, मल्टीप्लाई में है, ठीक है ना। जब कोई चिन्ह नहीं रहता मतलब बीच में इंटू का चिन्ह रहता है। अब यह इसको जब इधर भेजेंगे तो यह बटे में चला जाएगा। हमें यक्स का मान निकालना है और जिसका मान निकालना होता है वह टर्म अकेले होना चाहिए। तो यहाँ पे यक्स बराबर क्या हो जाएगा, दो सौ चौसठ और बटे में ग्यारह। अब इससे कट करेंगे तो यह क्या हो जाएगा, ग्यारह दूनी बाईस, ठीक है, ग्यारह दूनी बाईस, छब्बीस में से बाईस गया चार होगा और यह चार चौवालीस, ग्यारह चौके चौवालीस, ठीक है, यानी चौबीस आ गया। यानी यक्स का जो मान आया स्टूडेंट्स, यहाँ पे, यहाँ पे जो यक्स का मान आया वह क्या आया, चौबीस आया, ठीक है। और यही स्टूडेंट्स आपका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि इतनी बात आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आ गई होगी स्टूडेंट्स। अगले प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न नंबर तीन है zero point six x plus four by five equal to zero point two eight x plus one point one six. तो देखिए स्टूडेंट्स, जब भी इस प्रकार के प्रश्न आपके सामने आते हैं और उसमें दशमलव दिख जाता है तो स्टूडेंट्स अक्सर घबरा जाते हैं कि ऐसे प्रश्नों को कैसे हल करें। तो आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, आपको प्रत्येक स्टेप को वन बाय वन करते जाना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए इसको करने के दो तरीके हैं, या तो जैसे ऊपर आपने किया, यहाँ पे देखिए हर में कुछ नहीं है, वन है, सभी में वन है, ठीक है। यहाँ पे फाइव है, सबका एलसीएम फाइव हो गया तो प्रत्येक पद में पांच का गुणा कर दीजिए, ठीक है। या दूसरा तरीका यह है कि यहाँ पे यक्स का टर्म है, यहाँ पे यक्स का टर्म है, इसका पक्षांतर कर दीजिए इधर, और यह कांस्टेंट टर्म है, इसका पक्षांतर इधर कर दीजिए और प्रत्येक टर्म को हल कर लीजिए, आसानी से हो जाएगा। तो यहाँ पे जैसे ऊपर हमने किया उसी मेथड से करते हैं। तो प्रत्येक पद में हम फाइव से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, क्योंकि एलसीएम जो है प्रत्येक पद का क्या हुआ, फाइव हुआ, क्योंकि यहाँ पे कुछ नहीं है, बटे में वन है, यहाँ पे भी वन है, यहाँ पे भी वन, तो वन और फाइव का जो एलसीएम होगा वह फाइव होगा। प्रत्येक पद में फाइव से गुणा कर लेंगे, यानी zero point six x multiply five plus four upon five multiply five बराबर zero point two eight x multiply five plus one point one six multiply five. अब देखिए यहाँ पे जब मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए फाइव का जब सिक्स में मल्टीप्लाई होगा, फाइव सिक्स जा थर्टी, ठीक है, पांच छके तीस, एक स्थान पे दशमलव है तो दशमलव लगा देंगे, यक्स है तो यक्स रहेगा। यहाँ पे पांच से पांच क्या हो गया स्टूडेंट्स, कट गया, यहाँ पे चार बराबर, यहाँ पे पांच का गुणा होगा, देखिए क्या हो जाएगा, पांच बटे चालीस, जीरो चार हासिल, पांच दूनी दस और चार चौदह, और दो स्थान पे दशमलव है तो दो स्थान पे दशमलव लगा देंगे। हमेशा राइट साइड से दशमलव लगाते हैं तो राइट साइड से दो स्थान पे दशमलव लगा दिया, यानी यह एक दशमलव चार जीरो हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, यहाँ पे जब मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस है तो प्लस फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पांच छके तीस, ठीक है, पांच छके तीस, जीरो तीन हासिल, पांच एक कम पांच और तीन आठ और पांच एक कम पांच, तीन तीन अंक बाद पॉइंट लगाना है, तीन अंक नहीं दो अंक बाद, ठीक है ना, राइट साइड से दो अंक बाद पॉइंट लगाना, तो यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे। यह क्या हो गया पांच दशमलव आठ जीरो। अब जो यक्स के टर्म है उसको एक साथ करना है और बिना यक्स वाले टर्म को एक साथ कर लेंगे। तो अब देखिए इसका जब पक्षांतर करेंगे इधर तो इसके पहले कोई चिन्ह नहीं है, मतलब पॉजिटिव में, और जब यह बराबर के इस साइड आएगा तो वह माइनस में हो जाएगा। देखिए पॉइंट के इधर जीरो की कोई वैल्यू नहीं होती है, या सिंपल इसको हम थ्री यक्स भी लिख सकते हैं, या चलिए थ्री पॉइंट जीरो यक्स ही लिखते हैं, three point zero x minus one point four zero x बराबर यहाँ पे देखिए five point eight zero four का इधर जब पक्षांतर होगा फोर इधर प्लस में है दूसरे साइड जाएगा तो यह माइनस में हो जाएगा, यहाँ पे फोर हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि इतनी बात आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए आपको क्या करना है, अब यहाँ पे आपको माइनस करना है। अब माइनस करेंगे तो यह क्या हो जाएगा, यहाँ पे थ्री पॉइंट जीरो में से one point four zero minus करना है। बहुत बच्चों को पॉइंट के माइनस करने में भी बहुत सारी गलतियां होती हैं, तो यहाँ पे आपको करके हम दिखा देते हैं। थ्री पॉइंट जीरो और यह क्या है वन पॉइंट फोर जीरो। ठीक है, यहाँ पे कोई संख्या नहीं है तो जीरो लिख लेंगे। जब भी पॉइंट का माइनस करते हैं ध्यान रखते हैं पॉइंट के नीचे, दशमलव के नीचे ही दशमलव रहना चाहिए, नहीं तो वह गलत माना जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए जब माइनस करेंगे तो यहाँ से यह उधार लेगा तो यह, यह यहाँ तो जीरो में से जीरो गया जीरो, यहाँ उधार लेगा दस, दस में से चार गया छह पॉइंट, यहाँ पे दो हो गया, दो में से एक गया एक, तो यह क्या आ जाएगा students one point six zero x, one point six zero x बराबर यहाँ पे जब माइनस हुआ तो पांच दशमलव आठ जीरो में से चार माइनस होगा तो देखिए पांच में से चार गया क्या हो जाएगा एक, तो यह हो जाएगा एक दशमलव आठ जीरो। ठीक है स्टूडेंट्स, हमें यक्स का मान चाहिए, तो देखिए यक्स का जब मान निकालना है तो हम यहां से क्या कर लेंगे, यक्स बराबर क्या हो जाएगा, यह जो संख्या है वह बटे में अब चली जाएगी। ठीक है ना, तो यह क्या हो जाएगा आपका एक दशमलव आठ शून्य बटे में यह क्या हो जाएगा एक दशमलव छह जीरो। ठीक है, दोनों में दो दो अंक बाद पॉइंट है तो पॉइंट जो है क्या हो जाएगा हट जाएगा, यानी अंश और हर में अगर सौ से हम गुणा कर लें तो पॉइंट हट जाएगा, यानी यह क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी हो जाएगा और यह एक सौ साठ हो जाएगा। ठीक है, यहां से कट कर लेते हैं। अब देखिए इसको कट करेंगे, जीरो से जीरो कट हो गया, यह क्या हो गया आपका दो नमा अट्ठारह और दो चौके आठ, यानी नौ बटे चार। तो यक्स का जो मान आया स्टूडेंट्स वह आ गया नौ बटे चार और यही स्टूडेंट्स आपका क्या हो गया आंसर हो गया। तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स की प्रत्येक स्टेप आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा। स्टूडेंट्स अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक बार वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके बताइए जरूर करिए और अधिक से अधिक मात्रा में अपने दोस्तों तक शेयर करिए ताकि उनके सामने अगर इस प्रकार का दोबारा प्रश्न आए तो हल करने में कठिनाई न हो। धन्यवाद स्टूडेंट्स, जय हिंद, जय भारत।